Hello students, welcome back to Mandeep Education Academy's YouTube channel. तो बच्चों class twelfth physics chapter four moving charges and magnetism के लेक्चर्स को आगे बढ़ाते हैं और आज के लेक्चर में तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस होने जा रहा है जो कि है Ampere's circuital law. किसी भी लॉ को, किसी भी थ्योरम को, किसी भी फॉर्मूले को पढ़ने से पहले क्लियरली ये पता होना चाहिए कि ये किस सिचुएशन में और कहां पर यूज होता है। आप जानते हो अभी तक इस चैप्टर में हमने बायोट सेवर्ट्स लॉ पढ़ा जो कहां यूज होता था, एक करंट कैरिंग कंडक्टर के अराउंड मैग्नेटिक फील्ड अगर आपको निकालनी हो किसी भी पॉइंट पे तो आप बायोट सेवर्ट लॉ यूज करते हो। बस उसी काम के लिए एक और लॉ भी है हमारे पास available and that is Ampere circuital law, यानी कि to find magnetic field around a current carrying conductor हम Ampere's circuital law भी यूज कर सकते हैं। कुछ सिचुएशंस में बायोट सेवर्ट लॉ इजी पड़ता है यूज करना, कुछ सिचुएशंस में Ampere's circuital law इजी पड़ता है यूज करना। वो कौन सी सिचुएशंस हैं अभी हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक। जैसे आपने फर्स्ट चैप्टर में पढ़ा कि एक तो आप इलेक्ट्रिक फील्ड निकालते हो कूलम लॉ यूज करके one upon four pi epsilon naught Q by R square. फिर आपने एक और तरीके से भी तो इलेक्ट्रिक फील्ड निकाली ना गॉस लॉ यूज करके। तो बस गॉस लॉ जैसी एक चीज है यहां पर भी मैग्नेटिक इफेक्ट्स ऑफ करंट में, and that is Ampere circuital law. तो ये लॉ हम लोग यूज करेंगे एक करंट कैरिंग कंडक्टर के अराउंड मैग्नेटिक फील्ड निकालने के लिए कुछ सिचुएशंस में जहां बायोट सेवर्ट लॉ भी लग सकता है बट थोड़ा लंबा हो जाएगा और कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, तो इससे इजीली काम हो जाता, ठीक है। ये क्या कहता है? ये कहता है कि it states that the line integral of magnetic field intensity over a closed loop is mu naught times the total current threading the loop. बिल्कुल नहीं समझ में आया। देखो अब हमने एक करंट कैरिंग कंडक्टर के अराउंड मैग्नेटिक फील्ड निकालनी है, तो अपने पास एक करंट कैरिंग कंडक्टर होना चाहिए, ठीक है। ये रही एक करंट कैरिंग वायर, ठीक है, और हमने इसके अराउंड क्या निकालनी है, मैग्नेटिक फील्ड निकालनी है। सपोज इसके अंदर एक करंट है आई, ये रहा करंट, ठीक है, और हमने इसके अराउंड किसी भी पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड निकालनी है। अब आप जानते हो कि एक स्ट्रेट कंडक्टर के अराउंड जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस होती हैं वो कैसी होती हैं, दे आर कंसेंट्रिक सर्कल्स, और वो किस डायरेक्शन में होती हैं। यहां पे आप इसकी डायरेक्शन में थंब रखो, कैसे निकालते हैं करंट कैरिंग कंडक्टर के अराउंड मैग्नेटिक फील्ड की direction, right hand thumb thumb rule use करके, है ना। तो इसके अराउंड इस पे आपने थंब रखा और इसके अराउंड इसको आपने इमेजिन किया कि आपने राइट हैंड में पकड़ा हुआ है, थंब करंट की डायरेक्शन में रखा, तो ऐसे फिंगर्स आई, है ना, ऐसे, जो कि इधर से अंदर जा रही हैं और इधर से बाहर आ रही हैं। तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस जो हैं इसकी कुछ ऐसी हैं कि यहां से अंदर जा रही हैं और यहां से बाहर आ रही हैं, और वो कैसे होंगी, कंसेंट्रिक सर्कल्स की फॉर्म में होंगी। अब आपने इस पे, इसके अराउंड कितने भी डिस्टेंस पे, सपोज यहीं पर आपने मैग्नेटिक फील्ड निकालनी है, तो अब करना क्या है, Ampere's circuital law अप्लाई करने के लिए जरा ध्यान से देखना। अब अगर आपने इस पे इतनी दूरी पे मैग्नेटिक फील्ड निकालनी है तो आप इमेजिन करो कि जिस पॉइंट पे भी आपने मैग्नेटिक फील्ड निकालनी है, बहुत आसान है देखना, जिस पॉइंट पे भी आपने मैग्नेटिक फील्ड निकालनी है आप उस पॉइंट से पास होता हुआ एक लूप इमेजिन करो, ठीक है। सपोज ये इसके थ्रू पास हो रही है ना, इसके अराउंड हमने एक लूप इमेजिन कर लिया और उस लूप के किसी भी पॉइंट पे हमको मैग्नेटिक फील्ड निकालनी है। सपोज यहां पर बी निकालना है हमको, ठीक, यही तो एक करंट कैरिंग कंडक्टर है, इसके अराउंड एक लूप है, obviously that loop is imaginary, है ना, वो लूप का तो अपना कोई एग्जिस्टेंस है नहीं, वो मैग्नेटिक फील्ड लाइन है जो दिखाई तो देगी नहीं, वो मैग्नेटिक फील्ड लाइन है जो दिखाई तो देगी नहीं, तो उनमें से एक मैग्नेटिक फील्ड लाइन है, so this is an imaginary loop जो सच में नहीं है यहाँ, ठीक है, ओके। तो यहाँ पे हमको मैग्नेटिक फील्ड निकालनी है, तो लॉ ये कहता है कि आप इस लूप पे एक छोटा सा पार्ट लो, ये इस लूप पे मैंने एक बहुत छोटा सा पार्ट लिया डीएल लेंथ का, ठीक है, और इसकी मैंने डायरेक्शन ली जो इस इसके अराउंड डायरेक्शन आ रही है ना मैग्नेटिक फील्ड की, जैसे इसको मैंने ऐसे रखा तो डीएल की डायरेक्शन मैंने ऐसे ली, ठीक है, बी भी ऐसे ही है, तो डीएल और बी में एंगल कितना हो गया, जीरो डिग्री। तो आपको क्यों यहाँ पे डॉट प्रोडक्ट है ना, तो आपको बी और डीएल में एंगल पता होना चाहिए, जो बहुत आसान सा आएगा, यहाँ तो जीरो डिग्री आता है, नाइंटी डिग्री आता है। अभी सारी बातें क्लियर करता हूं, बट पहले सिंबल समझ लो। आपने इस, ये करंट कैरिंग कंडक्टर है जिसमें करंट है आई, तो ये रहा करंट आई, आपने इसके अराउंड मैग्नेटिक फील्ड निकालना है बी, ये रहा वो बी, जहां पर आपने मैग्नेटिक फील्ड निकालना है वहां पर आपने एक लूप इमेजिन करना है, इमेजिन, जिसको बोला जाता है एम्पीरियन लूप। जैसे होता था ना जब हम गॉस लॉ अप्लाई करते थे तो एक गॉसियन सरफेस इमेजिन करते थे, यहां पर हम इमेजिन करेंगे एक Amperian loop. Ampere's circuital law नाम आया है साइंटिस्ट के नाम पे जिनका नाम था एम्पियर, और उन्हीं के नाम पे ये लूप का नाम आया है इमेजिनरी एम्पीरियन लूप। तो लॉ ये कहता है कि आप बी और डीएल का डॉट प्रोडक्ट निकालो, उसका इंटीग्रल जो भी आएगा उसको म्यू नॉट इंटू आई के बराबर पुट कर दो, where I is the total current threading the loop. Threading the loop का मतलब होता है कि जो लूप है उसके थ्रू जो वायर्स पास हो रही हैं उनमें जो टोटल करंट है।
समझ में आया? फॉर एग्जाम्पल मान लेते हैं कि इस लूप के थ्रू और भी वायर्स पास हो रही। मान लो यहां पर एक और वायर है, वो भी इस लूप के थ्रू पास हो रही है। मान लो यहां पर एक और वायर है, वो भी इस लूप के थ्रू पास हो रही है। मान लो यहां पर एक और वायर है जो इस लूप के थ्रू पास नहीं हो रही। इनमें डिफरेंट डिफरेंट करंट्स हम लोग ले लें। इसमें करंट हम I one ले लें, इसमें इसी डायरेक्शन में करंट I to ले लें, इसमें अपोजिट डायरेक्शन में करंट I three ले लें, इसमें भी किसी डायरेक्शन में हम करंट I four ले लें। तो लॉ ये कहता है कि total current threading the loop ही लेना है आपको इस इक्वेशन में। अगर मैं आपको यही टॉप व्यू से दिखाऊं, ध्यान से समझना, अगर मैं आपको यही चीज दिखाता हूं टॉप व्यू से तो आपको ये कैसा दिखेगा जरा सोचो। इसको टॉप व्यू से जब हमने देखा तो ये लूप तो हमारा जो इमेजिनरी लूप है वो सर्कल हो गया। एक ये I one वाला करंट आ रहा है बाहर की तरफ और हम इधर से देख रहे हैं तो ये हमारी तरफ आता हुआ दिखाई देगा, है ना। ये रहा करंट, ये, ये वाला हो गया I one which is coming towards the observer, ये हो गया I one, ठीक है, और <clears throat> I one, और ये वाली वायर का करंट भी हमारी तरफ आ रहा है, ये इसके थोड़ा इस तरफ है, तो ये हो गया I to, I to ये, और ये इस तरफ है थोड़ा, ये अंदर जा रहा है तो इसको हम क्रॉस से दिखाएंगे अंदर जाने वाले को, ये, ये हो गया I three. और जब हम यहां से देख रहे हैं टॉप से तो ये वाला हमारी तरफ आता हुआ हमको लूप के बाहर यहां पे कहीं पे दिखेगा, and that is I four, ठीक है। अब <clears throat> लॉ ये कहता है कि जैसे यहां पर मैग्नेटिक फील्ड है कहीं पर भी, यहां पे निकालनी है ना मुझे इस लूप पे, यहां मुझे मैग्नेटिक फील्ड निकालनी है बी, ठीक है। अच्छा, तो लॉ ये कहता है कि बी, बी और इस लूप पे एक छोटा सा पार्ट लिया डीएल, उसका जो इंटीग्रल होगा ये वो होगा mu naught into total current threading the loop. Threading the loop मतलब total current which is passing through the loop, ठीक है। ये आई फोर बीच रास्ते में आ गया, थोड़ा सा मैं इसको ऊपर बना देता हूं, है ना, बाहर है तो कहीं पर भी बनाए, यहां पर है सपोज ये आई फोर, ठीक है। तो लॉ ये कहता है B dot D L equal to mu naught into total current threading the loop. Total current threading the loop का क्या मतलब है? जो लूप के थ्रू वायर्स पास हो रही हैं उनमें जो करंट है। अब इस लूप के थ्रू जो वायर्स पास हो रही हैं वो है, उनमें जो करंट है वो है I one, I two and I three. लेकिन दो करंट सेम डायरेक्शन में है, तीसरा अपोजिट डायरेक्शन में है। अब दो करंट का साइन आपने सेम लेना है, जो अपोजिट डायरेक्शन में है उसका करंट जो है वो नेगेटिव साइन लेना है या पॉजिटिव, मतलब इन दोनों का सेम लेना है, इसका अलग लेना है, किसका नेगेटिव लेना है किसका पॉजिटिव लेना है, जरा ध्यान से देखना। जैसे यहाँ पे आपने डीएल ले लिया इधर, ठीक है, आपने डीएल ले लिया सपोज इधर, मान लो, ठीक, कि हम डीएल जो है छोटा सा पार्ट उसकी ये डायरेक्शन ले रहे हैं। अब आप ये देखो कि आपका जो ये वाला करंट है इसकी जो मैग्नेटिक फील्ड है वो डीएल की डायरेक्शन में ही होगी, है ना। तो आप उसके लिए इस करंट को लेना पॉजिटिव, मतलब I2 को लेना पॉजिटिव, इसकी भी जो मैग्नेटिक फील्ड है यहाँ पे वो डीएल की डायरेक्शन में होगी, तो I2 को भी लेना पॉजिटिव। लेकिन I3 की जो डायरेक्शन है वो बीएल के अपोजिट होगी, डीएल के अपोजिट होगी, है ना। यहाँ पे जो I3 की मैग्नेटिक फील्ड है वो नीचे की तरफ होगी, जबकि डीएल हमने इधर लिया है, तो I3 को आप लेना नेगेटिव, मतलब यहाँ पर आप रखोगे I1 पॉजिटिव में, I2 पॉजिटिव में, लेकिन I3 नेगेटिव में। और आपको यहाँ से जो B मिलेगा इस इक्वेशन को सॉल्व करके, वो मैग्नेटिक फील्ड होगी इस जगह पर। लेकिन I4 का क्या रोल है यहाँ पे? I4 जो है इस मैग्नेटिक फील्ड में तो कंट्रीब्यूट करेगा ऑब्वियसली यार, ये यहाँ पे करंट है तो इसका यहाँ पे इंपैक्ट होगा, लेकिन जब हम ये लॉ अप्लाई करते हैं वह उस टाइम पे यहाँ की मैग्नेटिक फील्ड निकालने के लिए यहाँ पे जो करंट रहते हैं वो सिर्फ वही करंट रहते हैं जो लूप के अंदर वाले हिस्से से पास होते हैं, और जो लूप के थ्रू करंट्स पास होते हैं उन्हीं के लिए वर्ड यूज किया जाता है थ्रेडिंग द लूप. और कौन सा पॉजिटिव लेना है कौन सा नेगेटिव लेना है समझ में आ गया आपको? एक बार और बता देता हूं, आपने डीएल की जो डायरेक्शन मानी है आपकी मैग्नेटिक फील्ड I1 I2 के हिसाब से राइट हैंड थंब रूल लगा के जिसके लिए डीएल की डायरेक्शन में ही आ रही है, आप वो वाला करंट पॉजिटिव लो और बाकी का करंट जो है वो नेगेटिव लो, जिसके लिए डीएल और बी की डायरेक्शन अपोजिट आ रही है। समझ गए? अब इसको थोड़ा सा अगर हम कंप्लीट करें इस सिचुएशन में, तो हम मान लेते हैं कि इस लूप का जो रेडियस है वो आर है, है ना। तो अब जब आप B डॉट डीएल निकालोगे, जब आप B डॉट डीएल निकालोगे तो इन दोनों के लिए, अब यहाँ पे जरा ध्यान से मेरी बात सुनना, इन दोनों के लिए B और डीएल जो है वो सेम डायरेक्शन में है, तो सेम डायरेक्शन में है तो कॉस जीरो लगेगा, कॉस जीरो होता है वन, और इसके लिए B और डीएल अपोजिट डायरेक्शन में है तो कॉस, भाई डॉट प्रोडक्ट में कॉस थीटा आता है, तो कॉस 180 डिग्री लगेगा, उसके लिए आएगा माइनस वन। बट इसी प्लस माइनस को तो हम लोग ऑलरेडी इधर हैंडल कर चुके हैं ना करंट का साइन देकर।
अब हम क्या करेंगे, अब हम जस्ट बी को बाहर निकाल लेंगे और अंदर डीएल का इंटीग्रल बचेगा, दैट्स इट। समझ गए? और वो डीएल का इंटीग्रल आप इजीली निकाल सकते हो क्योंकि आपको इसका रेडियस पता है, तो डीएल का इंटीग्रल होगा इस पूरे का circumference, that is 2 pi r. तो उसकी डीएल के इंटीग्रल की जगह मैंने 2 पाई आर रखा, ये सब वैल्यूज मुझे पता है, 2 पाई आर उधर डिवाइड किया तो जो वैल्यू आएगी आपकी मैग्नेटिक फील्ड की यहां पे वो आपको मिल जाएगी। समझ में आया? नहीं समझ में आया? इसके लिए जरूरी नहीं है कि I one, I two, I three जो है वो सेंटर से ही पास हो, कहीं से भी पास हो सकते हैं, अंदर कहीं पर भी। अब आप इसको कंपेयर करो जरा गॉस लॉ से। गॉस लॉ ये कहता था कि E dot D S equal to Q by epsilon naught, और Q जो वहां पे चार्ज था वो टोटल चार्ज था जो अंदर है क्लोज सरफेस के, जो कहीं पर भी हो सकता था, है ना। और E वो मैग्नेटिक, E वो इलेक्ट्रिक फील्ड थी जो उस सरफेस के किसी पॉइंट पर होती थी, लेकिन वो इलेक्ट्रिक फील्ड अंदर वाले और बाहर वाले दोनों चार्जेस के लिए होती थी। बट जब हम गॉस लॉ अप्लाई करते थे तो Q की जगह सिर्फ अंदर वाले चार्जेस पुट करते थे। यहां पर भी बिल्कुल यही है कि जब हम लॉ अप्लाई कर रहे हैं तो यहां करंट की जगह हम सिर्फ अंदर वाले करंट्स डाल रहे हैं, लेकिन यहां पे जो मैग्नेटिक फील्ड है किसी भी पॉइंट पे वो बाहर वाले करंट की वजह से भी। ठीक, अब ये लॉ बी और डीएल के बीच में कोई भी एंगल हो सकता है, है ना। आपने बी डीएल कॉस थीटा लगाना है, लेकिन जब आपको क्वेश्चन आएगा तो आपको सिर्फ दो ही एंगल दिए जाएंगे, या 0 डिग्री या 180 डिग्री जैसा कि आप देख रहे हो, या फिर 90 डिग्री। उसके अलावा आपको कोई एंगल नहीं दिया जाएगा, तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आपको बहुत ही सिंपल सिमेट्रिक केसेस दिए जाएंगे जहां पर बी और डीएल के बीच का एंगल या तो 0 डिग्री रहेगा या 90 डिग्री रहेगा, और 99% केसेस में 0 डिग्री रहेगा। ठीक है, समझ में आई बात? देखो एक एग्जांपल देखो इसका, फिर हम इसको प्रूव भी करने वाले हैं। इसको हम लोग प्रूव करेंगे यूजिंग बायोट सावर्ट लॉ। ठीक है, इसका एक एग्जांपल देखो। जैसे कि मान लेते हैं, बोला है कि हमारे पास एक स्ट्रेट वायर है और इस स्ट्रेट वायर में एक करंट है, ये रहा इस स्ट्रेट वायर में करंट फाइव, फाइव एम्पियर। ठीक है, बोल रहा है कि यूजिंग एम्पियर सर्किटल लॉ आप इससे 7 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पर अबे तेरी ऐसी की तैसी। सेवन, सेवन सेंटीमीटर के डिस्टेंस पर मैग्नेटिक फील्ड निकालो। Only use Ampere circuital law, Biot Savart law नहीं यूज करने का, राइट। ओके, अब आप इसके सेवन सेंटीमीटर के डिस्टेंस पर एक एम्पीरियन लूप कंसिडर करोगे। गॉस लॉ में जब आप गॉसियन सरफेस कंसिडर करते थे तो आप जानते हो कि आपको वहां पर बहुत ही सिमेट्रिक से केसेस दिए जाते थे कि भैया चार्ज जो है वो सेंटर पे है, आप उसके अराउंड एक स्फेरिकल गॉसियन सरफेस मान लेते थे। अब यहां पर भी मैं आपको बता देता हूं कि एक वायर आपको ऐसे दी रही है, आपको बोला है उसके अराउंड किसी, अ, डिस्टेंस पे मैग्नेटिक फील्ड निकालो, तो आपने उसके अराउंड एक सर्कुलर एम्पीरियन लूप इमेजिन कर लेना है और ये वायर उस लूप के सेंटर से पास हो रही होगी। ये रहा हमारा एम्पीरियन लूप, ये रहा ये, ठीक है, और ये उसके सेंटर से पास हो रही होगी और आपने लगा देना है इसमें Ampere circuital law, B dot dl equal to mu naught into I. Okay, so, uh, कैसे करें? टॉप व्यू देखो इसका, टॉप व्यू देखेंगे तो ये रहा हमारा एक इमेजिनरी लूप, ये वाला, और यहां पर जो करंट है वो हमारी तरफ आ रहा है, ये रहा करंट जो हमारी तरफ आ रहा है, और इसमें, इसमें हम डीएल ले लें ऐसे, ठीक है, डीएल हम ले लें ऐसे, डीएल हमने लिया ये, और मैग्नेटिक फील्ड, मैग्नेटिक फील्ड भी है ऐसे, मैग्नेटिक फील्ड भी है ऐसे यहाँ पे, तो बी और डीएल में एंगल कितना हो गया, जीरो डिग्री। तो आप यार बी को बाहर ले आओ, डीएल का इंटीग्रल जब आप रखोगे तो ये जो टोटल लेंथ इस लूप की होगी वो आ जाएगी। आप अगर इसको इस फॉर्म में याद रख लो तो आपके 99% क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। बी इंटू एम्पीरियन लूप की length equal to mu naught into I, हालांकि रट्टा नहीं मारो, ठीक है, लेकिन ये जो है सबसे कॉमन केस है, सबसे ज्यादा यूज होता है। तो बी एल इक्वल टू ये हमने फॉर्मूला लगा देना है। तो बी क्या है, बी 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 हमें निकालना है। एल जो है वो इसकी लेंथ होगी which is two pi R, centimetre में ना, मीटर में चेंज कर दिया, equal to mu naught four pi into ten की पावर माइनस सेवन इंटू आई कितना दिया है फाइव, दैट्स इट। और इसको सॉल्व करके आप निकाल लोगे।
B. 2 पाई से 2 पाई कट गया, मतलब यहाँ 2 बच गया, नॉट पूरा कटा। So B will be, B will be what, B will be पांच इंटू दो दस, टेन की पावर माइनस सिक्स बचेगा यहाँ पे, और नीचे चला जाएगा 7। So this is one by seven into ten की पावर माइनस सिक्स टेस्ला, है ना, बी ये आ जाएगा यहाँ। इस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हो। अगर दो वायर्स होती, अगर दो वायर्स होती, बोलता कि दूसरी एक और वायर इस लूप के थ्रू पास हो रही है जिसमें करंट है 2 एम्पियर, तो यहाँ पे आई हो जाता टोटल 7 एम्पियर। लेकिन अगर दो वाली वायर में करंट उल्टी डायरेक्शन में होता तो यहाँ पे आई फाइव माइनस टू यानी 3 एम्पियर हो जाता। इस तरीके से। अब अगर आप, आप बोलते हैं कि भैया हम तो डीएल जो है वो इस तरफ लेंगे और इसके लिए बी इस तरफ है, है ना, आपने बोला हम डीएल इधर नहीं ले रहे, हम डीएल इधर ले रहे हैं, ठीक है, और डीएल और बी के बीच में एंगल हो जाता 180 डिग्री, एंगल 180 डिग्री हो जाता तो कॉस 180 डिग्री होता माइनस वन, माइनस वन में आपका पूरा माइनस चलता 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 फाइनली आंसर तक पहुंच जाता, यानी कि आपकी जो मैग्नेटिक फील्ड है वो क्या आती, वो नेगेटिव आती, लेकिन उसका मैग्नीट्यूड सेम रहता क्योंकि आपने साइन, आपने डायरेक्शंस उल्टी मान ली। आप सोचो, आप काइनेमेटिक्स से क्वेश्चंस करते थे 11th में, आप किसी को भी पॉजिटिव मानते, किसी को भी नेगेटिव मानते। जिस डायरेक्शन को आपने पॉजिटिव माना है, अगर आपका आंसर नेगेटिव आ रहा है यानी उल्टी डायरेक्शन में, अगर आपका आंसर पॉजिटिव आ रहा है यानी उसी डायरेक्शन में है। यहां पर अगर हमारा मैग्नेटिक फील्ड बी जो है नेगेटिव आता है, वैल्यू तो उसकी सेम आएगी, यानी डी एल और बी हमारा अपोजिट डायरेक्शन में है, ठीक है ना। अब बी की वैल्यू पॉजिटिव आने का मतलब क्या है, बी की वैल्यू पॉजिटिव आने का मतलब है कि हमारा बी और डीएल हमने सेम डायरेक्शन में माना, उससे क्या फर्क पड़ा, ठीक। तो आप कुछ भी मान लो, लेकिन जब सारे करंट सेम डायरेक्शन में हो तो सबको ऐड कर देना, और अगर कोई अपोजिट डायरेक्शन में है तो जो अपोजिट वाले हैं उनको आप सब्ट्रैक्ट कर देना, बस इस चीज का आपने ध्यान रखना। क्लियर? अच्छा, इसको थोड़ा सा प्रूव करें, पूरा ही करेंगे, थोड़ा सा क्यों करें, इसको हम लोग प्रूव करेंगे यूजिंग बायोट सेवर्ट लॉ कि अगर हमारे पास ये वायर है, पहले हम लूप बना लें क्योंकि तब हमारे लिए डायग्राम बनाना ज़्यादा आसान रहता है। ये हमारे पास एक लूप है और ये गई इसके अंदर से ये वायर, और हमने देखा कि इसके अंदर जो करंट है वो है आई, और हमने इससे आर डिस्टेंस पर ये लूप लिया हुआ है ये, और हमें बोला है प्रूव करो कि यहाँ magnetic field B dot D L equal to mu naught I होती है, यानी कि जो Ampere's circuital law कह रहा है वो सच है। करते हैं प्रूफ। तो इसमें मैग्नेटिक फील्ड लाइंस ऐसे, है ना, ऐसे, और डीएल भी हम सपोज ऐसे ही ले लें, अभी जैसे पिछले क्वेश्चन में हमने किया है, तो बी और डीएल के बीच में एंगल हो गया जीरो डिग्री, तो B DL cos zero equal to mu naught I रखें, नहीं, वो तो हमने प्रूव करना है ना कि बी डीएल कॉस जीरो मतलब कि बी डॉट डीएल जो है वो म्यू नॉट आई के बराबर होता है, ये तो हमको प्रूव करना है। तो अभी हम इक्वेट नहीं कर सकते। हमने क्या करना है कि हम बी डॉट डीएल से शुरुआत करें, बी डॉट डीएल से शुरुआत करें और इसको सॉल्व करते हुए म्यू नॉट इंटू आई तक पहुंचे। समझ में आई बात? तो इसको सॉल्व करें कैसे? अब हम जानते हैं कि बी तो यहां पर हर जगह पर सेम होगा क्योंकि हर पॉइंट आर डिस्टेंस पर है, है ना। आपको जो भी केसेस करने हैं यहां पे आपको बहुत लिमिटेड से केसेस आएंगे, ठीक है ना। एम्पियर सर्किटल लॉ में जो भी आपको केसेस करने हैं, आपको पहले तो ये याद रखना है कि आपको ऐसा केस आएगा, पहला पॉइंट ये याद रखना है कि आपको ऐसा केस आएगा जहां पे बी हर जगह कांस्टेंट होगा, आपके पूरे लूप पे बी हर जगह सेम होगा, कभी भी डिफरेंट नहीं होगा, ठीक है। डिफरेंट वाला केस अपन ने करना ही नहीं। तो हर जगह भी आपको सिमेट्रिक सी सिचुएशंस दी जाएंगी जो ये ये पॉइंट्स फॉलो करेंगी जो यहां पे मैं बता रहा हूं। तो हर एक जगह पर बी क्या होगा, सेम होगा। कि जैसे एक वायर है तो आर डिस्टेंस पे निकालो तो ऑब्वियसली आर डिस्टेंस पे हर जगह बी जो है वो सेम है। दूसरा पॉइंट ये रहेगा कि आपको ऐसे केसेस दिए जाएंगे जहां पर बी और डीएल पैरेलल होंगे हर जगह पर, तो उसको थीटा जीरो डिग्री हो जाएगा। या रेयरली आपको ऐसा केस दिया जाएगा जिसमें बी और डीएल परपेंडिकुलर होंगे एक दूसरे के, तो कॉस थीटा कॉस मतलब थीटा 90 हो जाएगा, कॉस 90 जीरो हो जाएगा। बस अपन इन तीनों केसेस में ही खेलेंगे, इससे बाहर नहीं जाने के। तो बी हर जगह सेम है, बी बाहर आ गया, बी बाहर आ गया, अंदर बचेगा डीएल का इंटीग्रल। डीएल का इंटीग्रल होगा इस पूरे लूप की लेंथ जो कि होगी टू पाई आर। अब आप सोचो, हम तो इसको प्रूव कर रहे हैं ना, तो हमको हम प्रूव कर रहे हैं तो हमें एम्पियर सर्किटल लॉ नहीं पता, बट हमें बायोट सावर्ट लॉ तो पता है। और बायोट सावर्ट लॉ से हमें पता है कि इस आई जो करंट कैरिंग कंडक्टर है उससे आर डिस्टेंस पे मैग्नेटिक फील्ड, स्ट्रेट कंडक्टर में हमने स्पेशल केसेस पढ़े थे, सेंटर के अराउंड स्ट्रेट कंडक्टर के लिए, वेरी लॉन्ग स्ट्रेट कंडक्टर के लिए मैग्नेटिक फील्ड होती है ये mu naught I by two pi R. और यहां पे आप देख रहे हो कि टू पाई आर से टू पाई आर कैंसिल हो गया, एंड फाइनली हमारे पास क्या बचा, हमारे पास बचा म्यू नॉट इंटू आई। तो हम बी डॉट डी एल से शुरू हुए, म्यू नॉट आई पर आ गए। तो ये है प्रूफ एम्पियर सर्किटल लॉ का। समझ में आ रही है सारी बातें? ओके, सो एक बहुत इंपॉर्टेंट केस रहता है, इस पे एक क्वेश्चन आता है, उसको हम डिस्कस कर लें, वो केस भी आपको पता होना चाहिए।
Ampere circuital law use करके हम लोग निकालेंगे मैग्नेटिक फील्ड एक सिलेंड्रिकल कंडक्टर के इंटीरियर में, अंदर। जैसे हमें बोला है कि इस पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड निकालो पी पे, और इसमें करंट है आई, इसमें एक करंट फ्लो कर रहा है आई। अब देखो बाहर अगर हमें मैग्नेटिक फील्ड निकालनी हो तो हमें पता है उसके लिए हम बायोट सावर्ट लॉ लगा सकते हैं और अब एम्पियर सर्किटल लॉ भी लगा सकते हैं। लेकिन अगर हम इसके अंदर मैग्नेटिक फील्ड निकालनी हो पॉइंट पी पे और इसमें यह करंट फ्लो कर रहा है आई, तो सबसे पहले तो हम इस पी से पास होता हुआ एक एम्पीरियन लूप लें और मान लो हमको बोला है कि सेंटर से ये जो पॉइंट पी है ये आर डिस्टेंस पर है और इस लूप का जो पूरा रेडियस है अपना that is capital R, this is capital R. समझ में आई बात? तो इसके लिए हम यूज करेंगे एम्पियर सर्किटल लॉ, जिसमें हम लिखेंगे B dot D L equal to mu naught I, या फिर डायरेक्ट ये वाला फॉर्मूला यूज कर लेते हैं, क्योंकि यहां पर भी वही केस है। अगर मैं यहां मैग्नेटिक फील्ड निकालता हूं इस वाले करंट के लिए तो इसके अंदर हर जगह मैग्नेटिक फील्ड लाइंस ऐसी होंगी, और डीएल भी मैं ऐसे ही ले लेता हूं इसी डायरेक्शन में। तो सीधा सीधा मैं फॉर्मूला लगा दूं B into L equal to mu naught into total current threading the loop. But what is total current threading the loop? भाई I current तो पूरी वायर में है, लूप के थ्रू कितना पास हो रहा है ये सोचो। ये वाला पार्ट जो है ये इतने हिस्से में जो करंट होगा वो पास होगा ना लूप के थ्रू, इतने हिस्से में जो करंट होगा इतने हिस्से में, और वो करंट तो अपने को पता ही नहीं है, अपने को तो पता है कि पूरा करंट आई है, तो इतने हिस्से से जो करंट पास हो रहा है वो क्या होगा सोचो। अब क्योंकि करंट जो है वो यूनिफॉर्म है, अगर नॉन यूनिफॉर्म करंट है तो फिर अपनी वाला केस को इस तरीके से नहीं कर सकते, लेकिन अगर करंट यूनिफॉर्म है, यूनिफॉर्म का मतलब है कि अगर यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है, मतलब कि अगर मैं इसका जितना भी एरिया लेता हूं, ज्यादा एरिया लेता हूं तो उसके थ्रू ज्यादा करंट आता है, कम एरिया लेता हूं तो उसके थ्रू कम करंट आता है, कुछ इस तरीके से। तो मैं यहां पे पुट कर सकता हूं current per unit area of cross section, है ना। अगर पूरे में करंट है आई और area of cross section is pi r square, तो current per unit area of cross section हो गया I by pi r square, और इतने क्रॉस सेक्शन से जिसका रेडियस है स्मॉल are तो उसका एरिया होगा पाई आर स्क्वायर, इतने क्रॉस सेक्शन से करंट पास होगा ये।
पाई से पाई कटा, सो दैट विल बी, समझ में आया आपको? देखो this is mu naught I R square by capital R square, है ना, समझ आया? जैसे कि अगर मान लो ये पूरे का जो एरिया है वो 10 यूनिट है, तो पर यूनिट एरिया, एक यूनिट एरिया से कितना करंट पास होगा, आई बाय टेन। और ये वाला जो एरिया है इस वाले का, जो क्रॉस सेक्शनल एरिया इस लूप का, दैट इज 5 यूनिट्स, तो इसमें से कितना करंट पास होगा, आई बाय टेन इंटू फाइव। और एल कितना रहेगा इस लूप का लेंथ, इस लूप का रेडियस है आर, तो इस लूप की लेंथ होगी 2 पाई आर, राइट। अब इसमें से क्या कट रहा है, पाई से तो पाई हमने काट दिया, एक आर यहां पे कटेगा, तो बताओ बी क्या आएगा, इसके अंदर बी आएगा mu naught I by two pi R square, ये पूरा तो कांस्टेंट है, इंटू यहां पर एक आर बचेगा ये, ठीक है, समझ में आई बात? अच्छा, ये मैग्नेटिक फील्ड है, इसके अंदर किसी भी पॉइंट पे इससे आर डिस्टेंस पे जो कि क्लियरली दिखाई दे रही है बिकॉज ये पूरा कांस्टेंट है, तो B is proportional to R, यानी कि जितना ज्यादा दूर जाओगे उतना बी बढ़ेगा, क्योंकि जितना ज्यादा दूर जाओगे उतना हिस्सा वायर का और अंदर आता जाएगा। अगर यही पॉइंट यहां लिया जाता तो और ज्यादा वायर अंदर आ जाती, वायर ही तो सोर्स है, तो सोर्स बढ़ता, करंट बढ़ता, तो मैग्नेटिक फील्ड बढ़ती। तो इसके अंदर किसी भी पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड है ये। और बाहर बोला हो तो बाहर तो वैसे ही निकाल दो, अभी जैसे प्रूफ में निकालते आए हो या पिछले क्वेश्चन में निकालते आए हो, बोल रहे हैं कि यहां पे निकालो बाहर आर डिस्टेंस पे, तो जब यहां से आप एम्पीरियन लूप बनाओगे तो उसके थ्रू तो पूरी ही वायर पास होने लगेगी। तो उसके लिए जब आप B इंटू एल आउटसाइड वाले का अगर मैं लूं तो B इंटू एल मैं लूंगा mu naught into total current I, so that will give me, अभी जो पीछे हमने निकाला म्यू नॉट आई बाय, जो हमें बायोट सावर्ट लॉ से भी पता है, mu naught I by two pi R, है ना। So that is inversely proportional to R, क्योंकि एक बार अगर मैं वायर से बाहर निकल गया, अगर मैं वायर से बाहर निकल गया तो जैसे जैसे दूर जाऊंगा, सोर्स से दूर होता जाऊंगा, तो ऑब्वियसली मैग्नेटिक फील्ड घटेगी। तो अगर हम इसके लिए एक ग्राफ प्लॉट करें, ये ग्राफ बड़ा इंपॉर्टेंट है कि यहां पे हम एक ग्राफ प्लॉट कर रहे हैं जिसमें हम वेरिएशन दिखाएंगे मैग्नेटिक फील्ड बी का डिस्टेंस आर के साथ। तो जब हम सेंटर से चलना शुरू करते हैं तो मैग्नेटिक फील्ड बढ़ती है, और कब तक बढ़ती है, जब तक हम सरफेस तक नहीं पहुंच जाते, है ना, क्योंकि सरफेस तक ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू आर है और फिर इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू आर है, तो उसके बाद घटेगी। ये हम लोग पहुंच गए सरफेस तक यहां पे मैग्नेटिक फील्ड होगी सबसे ज्यादा। ये बी मैक्स का आपको यहां पे मैं पॉइंट बता देता हूं, this is the point of B max, और ये हम ये आर है, है ना, इसके बाद घटेगी लेकिन इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू आर है, जीरो नहीं होगी कभी भी। तो आप इसको घटाते जाएं लेकिन टच नहीं करना इससे, ऐसे, है ना, टच, टच करते वहां पे आपको नहीं दिखाना है, गैप रखना है। और बी मैक्स की वैल्यू हो गई, सरफेस पे जब मैं आ जाऊंगा तो मैं स्मॉल are की जगह भी कैपिटल आर डालूंगा तो एक आर से आर कटेगा, it is mu naught I by two pi R. तो maximum magnetic field due to straight conductor is mu naught I by two pi R, where R is the radius of cross section of the conductor and this is at the surface of the conductor. समझ में आया? तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट एग्जांपल है विद ग्राफ, तो इसको याद रखना। और Ampere's circuital law का प्रूफ, statement और ये छोटे-मोटे क्वेश्चंस, इसमें सारा आपका कवर हो जाएगा। Applications of Ampere's circuital law में हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे magnetic field due to solenoid. मिलता हूं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए ऑल द वेरी बेस्ट।